अफसोसनाक तरीके से खामोश बैठा हुआ है और यह शर्मिंदगी का विषय है। आप भारत देश के लिए एक नासूर में तब्दील हो चुके हैं, एक ऐसे नासूर में जिस पर सदियां शर्मिंदा होंगी। तीन महीने से मणिपुर में जो हो रहा है, मीरा चानू ने एक दिन पहले हाथ जोड़कर कहा कि प्रजा को बचा लीजिए मोदी जी। आप समझते भी हैं मोदी जी कि प्रजा होती क्या है? आप तो सिर्फ गद्दी के लालची हैं, आपको हर सूरत में सिर्फ और सिर्फ सत्ता चाहिए, चाहे इसके लिए जो करना पड़े, चाहे इसके लिए इस देश को जला देना पड़े, बर्बाद कर देना पड़े। और सत्ता के लालची लोग बेटियों के पक्ष में जब नहीं बोलते, औरतों के पक्ष में जब नहीं बोलते, बच्चों के पक्ष में जब नहीं बोलते, तो देश ही नहीं इतिहास शर्मिंदा होता है ऐसे नेताओं पर। और आप याद रखिएगा इस बात को कि आज आप चाहे जितने लंबे भाषण दे लें, आपके आसपास बैठे हुए लोग चाहे जितनी तालियां बजा लें, जितनी वाहवाहियां कर दें, लेकिन सच यह है कि इतिहास आपको एक कायर, एक निकम्मे, एक नाकाम और एक हमेशा के लिए शर्मसार करने वाले प्रधानमंत्री के तौर पर दर्ज कर रहा है। आप मानिए मत मानिए, चाहे तो आप मुझे जेल भेज दीजिए और मेरी तरह के लोगों को जेल भेज दीजिए, लेकिन इससे इतिहास अपना लेखा नहीं बदलेगा आपके बारे में। मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं उस तस्वीर के बारे में सोचकर भी जो हमारी नजरों के सामने से गुजरी है। भरा पड़ा है इंटरनेट, ट्विटर भरा पड़ा है। चार मई की घटना है ये। कांगपोकपी जिले में कुकी महिलाओं को खेतों में खींचकर उनके साथ जो हुआ है। और आपके पास आईबी है, आपके पास ईडी है, आपके पास खुफिया एजेंसियां हैं, आपकी डबल इंजन की सरकार है, माई फुट, डबल इंजन की सरकार, जहां बेटियों पर डबल बर्बरता होती है, इसको कहते हैं डबल इंजन की सरकार। और उस डबल इंजन की सरकार का मुखिया पूरी बेशर्मी से, पूरी ढिठाई से खामोश रहता है। यह खामोशी भारत।